वेल तो hey guys, welcome to my channel, my name is Pankaj. तो वेल आप लोग का स्वागत है Normy Wrestling में। इस वीडियो के अंदर बात करने वाले हैं CM Punk के सीक्रेट रिटर्न को लेकर एंड क्या Brock Lesnar हमें बनते हुए दिखाई देंगे WWE world heavyweight champion, इसको भी लेकर एक काफी बड़ी अपडेट आई है। और बात करने वाले यहाँ पर Uncle Howdy को लेकर, तो काफी कुछ अपडेट्स होने वाली है इस वाली वीडियो के अंदर, तो इसीलिए वीडियो को लास्ट तक जरूर देखना। और जिसने भी चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो भाई सब्सक्राइब कर लो लेटेस्ट अपडेट्स और ऐसी इंटरेस्टिंग वीडियोस के लिए। ओके सो चलते फ्रेंड टॉपिक पे आते हैं एंड टॉपिक की शुरुआत ही करते हैं the beast incarnate Brock Lesnar को लेकर। तो भाई Brock Lesnar को लेकर अपडेट हमें यहाँ पर जीरो न्यूज की तरफ से देखने को मिली है। तो जीरो न्यूज का यहाँ पर यह कहना है कि जो the beast incarnate Brock Lesnar है वो हमें वर्ल्ड हेवीवेट चैंपियन बनते हुए दिखाई दे सकते हैं, क्योंकि गंथर की जो राइवलरी होने वाली है इन फ्यूचर Brock Lesnar के साथ में, वो पॉसिबली हमें वर्ल्ड हेवीवेट चैंपियनशिप के लिए ही देखने को मिल सकती है। और जो गंथर होने वाले हैं वो रेसलमेनिया 41 तक, मतलब as a intercontinental championship उनके पास रहने वाली नहीं है, वो उससे पहले ही टाइटल को हारते हुए दिखाई देंगे और उस टाइम पे वो कम्पीट करते हुए दिखाई देंगे डब्ल्यूडब्ल्यूई वर्ल्ड हेवीवेट चैंपियनशिप के लिए। तो ऐसे में यहाँ पर वो Brock Lesnar के साथ में कम्पीट करते हुए दिखाई दे सकते हैं और Brock Lesnar उस टाइम पे डब्ल्यूडब्ल्यूई वर्ल्ड हेवीवेट चैंपियन होते हुए दिखाई दे सकते हैं। यानी कि Brock Lesnar वर्सेस गंथर का जो मैच हमें देखने को मिलेगा वो as a world heavyweight champion देखने को मिल सकता है। इसको लेकर मैंने पहले भी आप लोग को एक अपडेट दे रखा है और अगर आपने उस टाइम पे यकीन नहीं किया रहेगा तो एक बार फिर से यही अपडेट देखने को मिल रहा है जो कि जीरो की तरफ से। अब इसको लेकर आप लोग क्या कहना चाहोगे, ओपिनियंस क्या है, कमेंट सेक्शन में जरूर बता देना। और सीधे उल्टे बात करें तो यहाँ पर सीधा एक तरीके से सीधे सीधे बताऊं तो Brock Lesnar world heavyweight champion अभी भी वन टाइम मोर बनेंगे, और जो कि हमारे फैंस के लिए, मतलब हम Brock Lesnar के फैंस के लिए काफ़ी अच्छी बात है। वैसे बढ़ते हैं अगले अपडेट की तरफ, तो ये अपडेट हमें यहाँ पर देखने को मिल रहा है Cody Rhodes से रिलेटेड। तो भाई Cody Rhodes का एक काफ़ी इंप्रेसिव रिकॉर्ड देखने को मिल रहा है। रिकॉर्ड वैसे तो उतना अच्छा भी नहीं है लेकिन फिर भी बढ़िया रिकॉर्ड है। सो रिकॉर्ड यह है कि जो Cody Rhodes हैं उनका जो लॉस देखने को मिल रहा है, जो कि जब से हमें Cody Rhodes रिटर्न करते हुए दिखाई दिए हैं डब्ल्यूडब्ल्यूई के अंदर, तो रिटर्न करने के बाद से ये इनका मंडे नाइट रॉ के अंदर चौथा लॉस था। यानी कि इससे पहले डब्ल्यूडब्ल्यूई में जब से उन्होंने रिटर्न किया है तब से ये उनका चौथा लॉस हमें देखने को मिल रहा है, जो कि अनडिस्प्यूटेड टैग टीम चैंपियनशिप के लिए। तो ये कुछ यहाँ पर Cody Rhodes को लेकर अपडेट्स है। तो भाई वैसे रिकॉर्ड तो काफ़ी बुरा नहीं है, बढ़िया ही है। वैसे बात कर लेते हैं अगले अपडेट के बारे में, तो ये भी अपडेट यहाँ पर गंथर से रिलेटेड है। तो भाई गंथर जो हमें मंडे नाइट रॉ के अंदर अपनी टाइटल डिफेंड करते हुए दिखाई दी है, ये गंथर का सेवेंटी फिफ्थ यानी कि पचहत्तरवां टाइटल डिफेंस था। यस, ये लाइव इवेंट और सारे शोज़ को मिलाकर, जो भी रॉ, स्मैकडाउन या फिर जो भी हमें लाइव इवेंट्स के अंदर और या फिर जो भी पीएलई के अंदर जितने भी हमें यहाँ पर टाइटल डिफेंस देखने को मिले हैं, इन सारे टाइटल डिफेंस को मिलाकर यहाँ पर गंथर ने सेवेंटी फिफ्थ टाइम अपने टाइटल्स को डिफेंड किया है। तो ये एक काफ़ी इंप्रेसिव रिकॉर्ड है भाई गंथर की तरफ से। और गंथर को देखकर ये सारे जो हमें रिकॉर्ड्स देखने को मिल रहे हैं, इससे पता चल रहा है कि भाई गंथर एक ऐसा बंदा है जो कि काफ़ी ज़्यादा अपने कैरेक्टर को लेकर, अपने टाइटल डिफेंस, अपने मैचेस को लेकर मेहनत करते हुए दिखाई दे रहा है। तो भाई इस मेहनत का जरूर इस बंदे को फल मिलेगा।
और बहुत ही बढ़िया ही मिलेगा। वैसे बढ़ते हैं अगले अपडेट की तरफ, तो ये अपडेट हमें यहाँ पर देखने को मिल रहा है और ये है जो कि रे मिस्टीरियो से रिलेटेड। तो रे मिस्टीरियो हमें रिसेंट के इंटरव्यू के अंदर आते हुए दिखाई देते हैं। तो उस इंटरव्यू के अंदर यहाँ पर वो अपने रिटायरमेंट को लेकर डिस्कस करते हुए दिखाई देते हैं, जहाँ पर रे मिस्टीरियो का ये कहना था कि वो आने वाले कुछ सालों के अंदर, यानी कि दो ही साल के अंदर, मतलब यहाँ पर दो साल को कहते हुए दिखाई देते हैं, जहाँ पर रे मिस्टीरियो का ये कहना था कि वो आने वाले अगले दो साल के अंदर अपना रिटायरमेंट लेना चाहते हैं और वो बहुत ही जल्द अपना रिटायरमेंट ले भी लेंगे, ऐसा कुछ यहाँ पर रे मिस्टीरियो का कहना था। यानी कि जो उनको करना था वो अभी तक कर चुके हैं। अब रे मिस्टीरियो हमें बहुत ही जल्द अपना ऑफिशियली रिटायरमेंट भी लेते हुए दिखाई दे सकते हैं डब्ल्यू से। तो let's see भाई क्या कुछ देखने को मिलता है रिटायरमेंट को लेकर, कब तक क्या कुछ होते हुए दिखाई देता है, क्योंकि रिटायरमेंट को लेकर वैसे अपडेट्स तो बहुत दिनों से आ रही है रे मिस्टीरियो के। वैसे बढ़ते हैं अगले अपडेट की तरफ, तो ये अपडेट हमें यहाँ पर देखने को मिल रहा है Uncle Howdy को लेकर। तो भाई Uncle Howdy इनको लेकर रिटर्न के रूमर काफ़ी अच्छे खासे है कि हमें Uncle Howdy वापस देखने को मिल सकते हैं। बट इसको लेकर डेव मेल्टजर इस रिटर्न के ऊपर एक काफ़ी बड़ी बात कहते हुए दिखाई देते हैं, जहां पर डेव मेल्टजर का ये कहना था कि Uncle Howdy शायद से ना देखने को मिले हमें डब्ल्यू के अंदर वापस रिटर्न करते हुए, क्योंकि ये जो Uncle Howdy का कैरेक्टर था, ये Uncle Howdy का कैरेक्टर ब्रे वाइट के कैरेक्टर को लेकर मतलब सारी चीज़ें हमें उससे देखने को मिलती थी। तो ऐसे में यहाँ पर वो जो कैरेक्टर ब्रे वाइट से रिलेटेड था, ब्रे वाइट को लेकर मतलब यहाँ पर बिलोंग करता था, उस टाइप में वो कैरेक्टर हमें कैसे देखने को मिल सकता है। और यहाँ पर Uncle Howdy को लेकर यही कहते हुए दिखाई देते हैं डेव मेल्टजर कि हमें Uncle Howdy शायद ना देखने को मिले। तो ये कुछ यहाँ पर Uncle Howdy से रिलेटेड डेव मेल्टजर का कहना था और वो शायद से ना रिटर्न देखने को मिलेंगे। तो इसके ऊपर भी आपके जो भी थॉट्स होंगे ये कमेंट सेक्शन में जरूर बता देना। एंड बढ़ लेते वैसे अगले अपडेट की तरफ, तो ये अपडेट हमें यहाँ पर देखने को मिल रहा है the CM Punk को लेकर। तो भाई CM Punk करंटली हमें यहाँ पर इनके रिटर्न्स को लेकर ऑलरेडी काफ़ी कुछ मैंने आप लोग को बता दिया। मैंने आठ मिनट की वीडियो भी लिटरली बता बना रखी है, जिसमें आप लोग को सारी चीज़ें मैं वहां पर बता ही रखा हूं कि भाई यहां पर CM Punk को लेकर क्या कुछ देखने को मिलेगा, टीजर से लेकर सारी चीज़ें मैंने एक्सप्लेन कर दिया है। तो भाई CM Punk का रिटर्न अब सीक्रेट वैसे तो रहा नहीं है, लेकिन फिर भी किसी न किसी रास्ते से यहाँ पर डब्ल्यू कब रिटर्न करवाने वाली है CM Punk का, और CM Punk हमें कहाँ पर रिटर्न करते हुए दिखाई देंगे, कौन से पेपर भी कौन से शो के अंदर, ये डब्ल्यू यहाँ पर थोड़ा बहुत सीक्रेट रखने वाली है। या तो अगर डब्ल्यू को मालूम पड़ेगा कि जनता को मालूम पड़ गया है तो हो सकता है कि वो लोग आगे पीछे भी मतलब इन सारे प्लान्स को करते हुए दिखाई दे जाए, यानी कि वो ऑडियंस को CM Punk का रिटर्न एक सरप्राइज के तौर पे देना चाहते हैं। ऐसा ना हो कि वो पहले स्पॉइलर हो जाए, मतलब पहले स्पॉइल हो जाए, पहले ही लीक्ड हो जाए, बट इस चीज़ को वो सीक्रेट रखना चाहते हैं और कि कब तक हमें यहाँ पर रिटर्न देखने को मिलेगा। और एक तरीके से वो डाउट में रखना चाहते हैं फैंस को कि हमें CM Punk रिटर्न करेंगे भी या फिर नहीं करेंगे डब्ल्यू के अंदर, मतलब रिटर्न करेंगे ये तो कन्फर्म है, बट रिटर्न को लेकर यहाँ पर थोड़ा घुमाया फिराया जा सकता है हम सभी लोग को, हम सभी फैंस को।
तो भाई अब देखते हैं भाई CM Punk हमें कब तक रिटर्न करते हुए दिखाई देते हैं। वैसे एक्सपेक्टेड तो मुझे लगता है कि CM Punk हमें रिटर्न करते हुए दिखाई देंगे सर्वाइवर सीरीज़ के अंदर। अब यहाँ पर डब्ल्यू कुछ चेंजेस करती है प्लान्स में तो वो रॉयल रंबल तक खींचते हुए दिखाई दे सकते हैं, वरना हमें सर्वाइवर सीरीज़ के अंदर लॉक्ड है कि वो वहीं पर रिटर्न करते हुए दिखाई देंगे। इसके अलावा मुझे नहीं लगता कि और कहीं पर CM Punk को रिटर्न करना चाहिए, क्योंकि ओवरऑल सारा सिनेरियो हमें वहीं पर बनते हुए दिखाई दे रहा है। चाहे वो बात कर ले रोमन रेंस, मतलब रोमन रेंस से रिलेटेड अगर कन्फ्रंटेशन है तो वो भी वहां पर हो सकता है। और बात कर ले शिकागो की, तो भाई शिकागो का सर्वाइवर सीरीज का क्राउड होने वाला है, तो वो भी वहां पर हमें रिटर्न देखने के लिए काफ़ी सूटेबल है CM Punk से रिलेटेड। और ऑलरेडी भाई शिकागो की क्राउड हमेशा CM Punk CM Punk chats लगाती थी, तो फाइनली जब CM Punk आते हुए दिखाई देंगे तो कितना बड़ा वहां पर पॉप मिल सकता है डब्ल्यू के अंदर फाइनली। तो इस चीज़ को भी लेकर भाई मतलब काफ़ी कुछ कह सकते हैं कि हमें यहाँ पर डब्ल्यू से रिलेटेड और CM Punk से रिलेटेड चीज़ें देखने को मिल सकती है अगर डब्ल्यू वहाँ पर सर्वाइवर सीरीज़ के अंदर करवाती है। तो वैसे सारे प्लान्स तो यहाँ पर एक तरीके से कहे तो सर्वाइवर सीरीज़ को लेकर काफ़ी बढ़िया है, लेकिन अगर फिर भी यहाँ पर डिले करते हैं, रॉयल रंबल तक ले जाते हैं तो वो भी ठीक ठाक ही रहेगा। बट मैं तो चाहूँगा भाई सर्वाइवर सीरीज़ के अंदर हो जाए। वैसे आप लोग का क्या ओपिनियन है इन सारे अपडेट्स को लेकर, कॉमेंट सेक्शन में जरूर बता देना क्या कहना चाहोगे, क्या ओपिनियंस हैं। वीडियो अगर अच्छी लगी तो यार लाइक करो, शेयर करो, सब्सक्राइब करो, Instagram एंड Twitter जाके वहाँ पे फॉलो कर लो भाई, लिंक हमेशा से डिस्क्रिप्शन में रहता ही है। और स्पेशली भाई जाके WhatsApp Channel पे फॉलो कर लो, WhatsApp Channel का भी लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन में दे रखा है, अपने चैनल के अबाउट सेक्शन में भी मैंने लगा रखा है WhatsApp Channel का लिंक, Instagram का लिंक, तो वहाँ पर भी जाके जरूर फॉलो कर लिया करो, ठीक है। मिलते हैं वैसे अगले वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय एवरीवन गाइस।